नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 29 अगस्त, दिन मंगलवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। छात्रों को देरी से डिग्री निर्गत करने के मामले पर हुई सुनवाई। बिहार बोर्ड ग्यारहवीं वार्षिक परीक्षा 2024 के लिए नामांकन की अंतिम तिथि बढ़ी। सोशल मीडिया पर भड़काऊ पोस्ट डालने वाले हो जाए सावधान। बिहार के 11 जिलों के लिए सेना भर्ती रैली का आयोजन इस दिन से होगा शुरू। इस दिन लॉन्च होगा भारत का Suryaan Aditya-L1, देखने के लिए ऐसे करें रजिस्ट्रेशन। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। भारतीय नौसेना में Tradesman Mate पदों के लिए application स्टार्ट। भारतीय नौसेना की ओर से Tradesman Mate के पदों पर भर्ती निकाली गई है। इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू की जा चुकी है, जो निर्धारित अंतिम तिथि 25 सितंबर 2023 तक जारी रहेगी। ऐसे में योग्य एवं इच्छुक उम्मीदवार इस भर्ती में शामिल होने के लिए online application form official website join Indian navy dot G O V dot in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इस भर्ती में आवेदन करने के लिए उम्मीदवार ने मान्यता प्राप्त बोर्ड संस्थान से 10वीं कक्षा या इसके समकक्ष उत्तीर्ण किया हो। इसके अलावा अभ्यर्थी ने संबंधित ट्रेड में आईटीआई सर्टिफिकेट भी हासिल किया हो। छात्रों को देरी से डिग्री निर्गत करने के मामले पर हुई सुनवाई। बीते दिन Patna High Court के चीफ जस्टिस के वी चंद्रन की खंडपीठ के द्वारा राज्य के विभिन्न विश्वविद्यालयों द्वारा छात्रों को डिग्री निर्गत करने में हो रहे विलंब को लेकर विवेक राज की जनहित याचिकाओं पर सुनवाई की गई। इस दौरान कोर्ट के द्वारा राज्य के सभी संबंधित विश्वविद्यालयों को निर्देश देते हुए कहा गया कि वे परीक्षा नियंत्रकों के माध्यम से 3 सप्ताह में कार्रवाई रिपोर्ट कोर्ट के सामने पेश करें और अगर ऐसा नहीं किया जाता है तो अगली सुनवाई संबंधित अधिकारियों को कोर्ट में उपस्थित होना होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पूर्व की सुनवाई में कोर्ट के द्वारा कहा गया था कि जिस कुलपति के द्वारा हलफनामा दायर नहीं करवाया जाएगा उन पर पाँच हजार रुपए का जुर्माना लगाया जाएगा, जो कि उनके व्यक्तिगत वेतन से काटा जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब इस मामले पर कोर्ट के द्वारा अगली सुनवाई 3 सप्ताह के बाद की जाएगी। Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे Sher Shah Suri के बारे में। Sher Shah Suri भारत में जन्मा पठान था, जिन्होंने हुमायूं को 1540 में हराकर उत्तर भारत में सूरी साम्राज्य स्थापित किया था। Sher Shah Suri ने पहले बाबर के लिए एक सैनिक के रूप में काम किया था, जिन्होंने उन्हें पदोन्नत कर सेनापति बनाया और फिर बिहार का राज्यपाल नियुक्त किया। 1537 में जब हुमायूं कहीं सुदूर अभियान पर थे, तब शेरशाह ने बंगाल पर कब्जा कर सूरी वंश स्थापित किया था। सन 1539 में शेरशाह को चौसा की लड़ाई में हुमायूं का सामना करना पड़ा, जिसे शेरशाह ने जीत लिया। 1540 ईस्वी में शेरशाह ने हुमायूं को पुनः हराकर भारत छोड़ने पर मजबूर कर दिया और शेर खान की उपाधि लेकर संपूर्ण उत्तर भारत पर अपना साम्राज्य स्थापित कर दिया। एक शानदार रणनीतिकार शेरशाह ने खुद को सक्षम सेनापति के साथ ही एक प्रतिभाशाली प्रशासक भी साबित किया। 1540 से 1545 के अपने 5 साल के शासन के दौरान उन्होंने नई नगरीय और सैन्य प्रशासन की स्थापना की।
पहला रुपया जारी किया, भारत की डाक व्यवस्था को पुनः संगठित किया और अफगानिस्तान में काबुल से लेकर बांग्लादेश के चटगांव तक ग्रांड ट्रंक रोड को बढ़ाया। साम्राज्य के उसके पुनर्गठन ने बाद में मुगल सम्राटों के लिए एक मजबूत नींव रखी। इस दिन लॉन्च होगा भारत का सूर्ययान आदित्य एल वन। देखने के लिए ऐसे करें रजिस्ट्रेशन। इसरो अब चंद्रयान की सफलता के बाद 2 सितंबर की सुबह 11:50 बजे आदित्य एल वन मिशन लॉन्च करने जा रहा है, जो कि सूर्य का अध्ययन करेगा। अगर आप इस मिशन की लॉन्चिंग लाइव देखना चाहते हैं तो इसके लिए आपको स्क्रीन पर दिखाए जा रहे लिंक पर जाकर अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा। बता दें कि रजिस्ट्रेशन करने का यह विंडो आज यानी कि 29 अगस्त को दोपहर 12 बजे खुल जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस बात की जानकारी इसरो के द्वारा ट्वीट कर दी गई है, जिसके अनुसार यह लॉन्चिंग आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा के इसरो के स्पेस पोर्ट के द्वारा की जाएगी। मालूम हो कि अंतरिक्ष में आदित्य एल वन जिस स्थान पर जाएगा वो स्थान पृथ्वी से 15 लाख किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। अहमदाबाद में मौजूद इसरो के स्पेस एप्लीकेशन सेंटर के डायरेक्टर नीलेश एम देसाई के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार यह 15 लाख किलोमीटर की यात्रा 127 दिनों में पूरी होगी। राजधानी में River Cruise Ro Pax Vessel का परिचालन इसी सप्ताह से। बिहार की राजधानी पटना में रिवर क्रूज पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए रो पैक्स वेसल का परिचालन इसी सप्ताह से आम पर्यटकों के लिए शुरू कर दिया जाएगा। ऐसे में पर्यटकों को टिकट बुक करने की सुविधा जनार्दन घाट पर उपलब्ध करवाई जाएगी। बता दें कि टिकट की कीमत को लेकर महाप्रबंधक के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि बिहार राज्य टूरिस्ट डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के द्वारा तीन सौ रुपए से लेकर एक लाख पचास हजार रुपए तक का किराया तय किया गया है। मालूम हो कि एक पर्यटक को 45 मिनट तक परिभ्रमण के लिए तीन सौ रुपए देने होंगे। वहीं अगर इसे बुक किया जाता है तो प्रति घंटा के लिए तीस हजार रुपए चुकाने होंगे। दो घंटे के लिए पचास हजार रुपए, तीन घंटे के लिए पचहत्तर हजार रुपए, चार घंटे के लिए एक लाख रुपए, छह घंटा के लिए एक लाख पच्चीस हजार रुपए और आठ घंटे के लिए एक लाख पचास हजार रुपए किराए देने होंगे। Patna High Court ने नीतिगत निर्णय में हस्तक्षेप करने से किया इनकार। बीते दिन Patna High Court के चीफ जस्टिस के वी चंद्रन एवं जस्टिस पार्थ सारथी की खंडपीठ के द्वारा राज्य सरकार के नीतिगत मामलों को लेकर राजीव कुमार एवं अन्य द्वारा दायर लोकहित याचिका पर सुनवाई की गई, जिसमें कोर्ट के द्वारा राज्य सरकार द्वारा पहले से तैयार की गई योजना मैट्रिक पास अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति छात्रों के लिए छात्रवृत्ति योजना में हस्तक्षेप करने से इनकार कर दिया गया और साथ ही कहा गया कि कोर्ट सरकार के विवेक का उल्लंघन करने के लिए निर्देश जारी नहीं करेगा। बता दें कि याचिकाकर्ता की ओर से कोर्ट से अनुरोध किया गया था कि छात्रों के लिए भारत सरकार की 2021 छात्रवृत्ति योजना के एक हिस्से को लागू कर दिया जाए। लोकहित याचिका में कहा गया था कि केंद्र सरकार के द्वारा जारी दिशा निर्देशों को पूरी तरह से लागू किए बगैर बिहार में छात्रवृत्ति के लिए एक योजना लागू की गई है।
बिहार बोर्ड ग्यारहवीं वार्षिक परीक्षा 2024 के लिए नामांकन की अंतिम तिथि बढ़ी। अगर आप भी उन छात्रों में से हैं जो बिहार बोर्ड ग्यारहवीं वार्षिक परीक्षा 2024 में नामांकन करवाना चाहते हैं लेकिन अब तक किसी कारण नहीं करवा पाए हैं, तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा बिहार बोर्ड ग्यारहवीं वार्षिक परीक्षा 2024 के लिए नामांकन की तिथि को बढ़ाकर 31 अगस्त 2023 तक बढ़ा दी गई है। ऐसे में छात्र अपना नामांकन 31 अगस्त 2023 तक करवा सकते हैं। बता दें कि बोर्ड की ओर से दी गई जानकारी के अनुसार यह छात्रों के लिए अंतिम मौका है। मालूम हो कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन या शुल्क जमा करने में किसी प्रकार की सहायता प्राप्त करने के लिए बोर्ड की ओर से जारी किए गए हेल्पलाइन नंबर शून्य छह एक दो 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 तीन शून्य शून्य तीन नौ पर कॉल कर संपर्क किया जा सकता है। बता दें कि इससे पहले भी बिहार बोर्ड इंटर प्रथम वर्ष में नामांकन की तिथि को बढ़ाकर 15 अगस्त से 21 अगस्त कर दिया गया था। वहीं अब एक बार फिर से समिति की ओर से तारीख को बढ़ाकर 31 अगस्त कर दिया गया है। राज्य में जलीय जीवों और पक्षियों का हो रहा सर्वे। पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के द्वारा बिहार के 100 हेक्टेयर से अधिक आर्द्र भूमि की सहित पड़क इस क्षेत्र में आने वाली जलीय जीव, पक्षी, पेड़ सहित अन्य चीजों का सर्वे किया जा रहा है। बता दें कि विभाग के द्वारा किए गए इस सर्वे से यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि jamui के नागी नकटी, बेतिया की उदयपुर झील, vaishali की बरैला, purnea की गोगाबिल झील सहित राज्य के छह वेटलैंड में करीब 100 से अधिक प्रजाति के एक लाख से अधिक पक्षी हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य के 21 जिलों में 100 हेक्टेयर से अधिक 128 आर्द्र भूमि का हेल्थ कार्ड बनाया जाना है, जिनमें से 60 आर्द्र भूमि का हेल्थ कार्ड बनाया जा चुका है। वहीं 78 आर्द्र भूमि का हेल्थ कार्ड बनाने की प्रक्रिया जारी है। मालूम हो कि इस हेल्थ कार्ड में हर साल इन 128 आर्द्र भूमि पर पक्षियों की संख्या घट रही है या बढ़ रही है, उसकी जानकारी शामिल की जाएगी। बता दें कि इस बात की जानकारी पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के सचिव वंदना प्रियर्षि के द्वारा दी गई है। एशियन गेम्स में भारत के लिए खेलेगी nalanda की बेटी। आगामी 23 से 26 सितंबर 2023 तक चीन के हांगझोउ प्रांत में आयोजित होने वाले एशियन गेम्स में हिस्सा लेने के लिए बिहार के nalanda की बेटी श्वेता शाही, जो अंतर्राष्ट्रीय रग्बी गर्ल के नाम से जानी जाती है, वह 20 सितंबर को चीन जाने वाली है। दरअसल इसके लिए बीते दो महीने से कोलकाता में कैंप चल रहा है, जिसमें बिहार से पांच और पूरे भारत से इकतीस खिलाड़ी मौजूद हैं। इन्हीं खिलाड़ियों में से बिहार की श्वेता शाही का चयन एशियन गेम्स में हिस्सा लेने के लिए किया गया है। मालूम हो कि एशियाड गेम में भाग लेने के लिए सत्रह साल बाद किसी बिहार के खिलाड़ी का चयन किया गया है, जो कि बिहार के लिए बहुत ही गौरव की बात है। श्वेता सिंह के इस उपलब्धि पर nalanda के सांसद कौशलेंद्र कुमार के द्वारा श्वेता को कॉल कर बधाई दी गई है और कहा गया है कि nalanda की बेटी भारत का नाम रोशन करेगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि श्वेता सिंह के द्वारा अपने नाम राज्य स्तर से लेकर राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कई प्रतियोगिताओं में भाग लेकर अपने नाम कई खिताब किए गए हैं।
सोशल मीडिया पर भड़काऊ पोस्ट डालने वाले हो जाए सावधान। बीते दिन सोमवार को एडीजी मुख्यालय जितेंद्र सिंह गंगवार के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार बिहार शरीफ के बाद अब बघा में भी सोशल मीडिया पर भड़काऊ पोस्ट करने वालों पर ईओयू के द्वारा जांच कर उस पर कार्रवाई की जा रही है। वहीं मोतिहारी में भी सामाजिक सद्भाव बिगाड़ने की वजह से चार कांड दर्ज किया गया है, जिसमें अब तक नौ लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ईओयू की टीम के द्वारा बघा में दर्ज तीन कांड की जाँच को अपने हाथ में ले लिया गया है और इनमें अब तक दो अपराधियों की गिरफ्तारी भी हो चुकी है। मालूम हो कि इन तीन मामलों में से एक मामला बघा नगर थाना का तो वहीं दो अन्य मामला बघा साइबर थाना से जुड़ा है। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे अमी स्थान के बारे में। कहा जाता है कि प्राचीन काल में दिघवारा रेलवे स्टेशन के पास दिघद्वार था और यह स्थान दिघवाड़ा के नाम से जाना जाता था। यह स्थान छपरा से लगभग सैंतीस किलोमीटर पूर्व और दिघवाड़ा से चार किलोमीटर पश्चिम में स्थित है। कहा जाता है कि प्राचीन काल में दिघवाड़ा रेलवे स्टेशन के पास दिगद्वार था और यह स्थान दिघवाड़ा के नाम से जाना जाता है। अमी में एक पुराना मंदिर है जिसे अम्बा अस्त के नाम से जाना जाता है। मंदिर के पास एक बगीचा और एक गहरा चौड़ा कुआं है जिसमें पानी पूरे साल रहता है और यह कभी नहीं सूखता। दूर से आस्तिक इस यज्ञ कुंड पर उसकी स्मृति में स्थापित भेंट करने के लिए आते हैं। दूर दूर से विश्वासी अप्रैल और अक्टूबर के नवरात्र में भेंट अर्पित करने आते हैं। लाखों लोगों द्वारा यहाँ चढ़ाया जाने वाला पानी कुंड में गायब हो जाता है। बिहार के ग्यारह जिलों के लिए सेना भर्ती रैली का आयोजन इस दिन से होगा शुरू। क्षेत्रीय भर्ती मुख्यालय बिहार और झारखंड की ओर से 30 अगस्त से अग्निपथ योजना के तहत बिहार विशेष सशस्त्र पुलिस तीन बोधगया में सेना भर्ती का आयोजन किया जा रहा है। बता दें कि यह भर्ती आयोजन बिहार के 11 जिलों की भर्ती के लिए की जा रही, जिसके लिए अलग अलग तिथियां तय की गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अभ्यर्थियों का physical test Bodhgaya Dhobi road Tikna farm के निकट स्थित बिहार विशेष सशस्त्र पुलिस बल के मैदान में लिया जाएगा। मालूम हो कि बिहार के जिन ग्यारह जिलों के अभ्यर्थियों के लिए यह भर्ती आयोजन किया जा रहा है, उनमें अरवल, औरंगाबाद, गया, jamui, jehanabad, kaimur, lakhisarai, nalanda, nawada, rohtas और shiekhpura के नाम शामिल हैं, जिसके तहत 30 अगस्त को lakhisarai, nawada एवं jehanabad के लिए भर्ती आयोजन किया गया है। तो वहीं 31 अगस्त को rohtas, jamui, nalanda, 1 सितंबर को औरंगाबाद, shiekhpura, kaimur, भभुआ, 2 सितंबर को गया, अरवल, 3 सितंबर को सभी 11 जिलों के Agniveer clerk store keeper technical श्रेणी के लिए, 4 सितंबर को सभी 11 जिलों के अग्निवीर टेक्निकल श्रेणी के लिए और 5 सितंबर को सभी 11 जिलों के अग्निवीर Tradesman श्रेणी के लिए भर्ती आयोजन किया जाएगा। लग्जरी कार से भारी मात्रा में शराब बरामद। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ हैं, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं।
हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जी तोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ खास कमी देखने को नहीं मिल रही। उल्टा शराब तस्करों के द्वारा तस्करी के लिए आए दिन नए नए तरीकों का निजात किया जा रहा है। बता दें कि ताजा मामला बिहार के गोपालगंज जिले के माधो मठ गांव के पास का है, जहां पुलिस को मिली गुप्त सूचना के आधार पर वाहन जांच के दौरान एक एसयूवी कार से 325 लीटर विदेशी शराब बरामद किया गया है और साथ ही दो तस्कर को भी गिरफ्तार किया गया है, जिसकी पहचान संदीप कुमार और अनुराग ठाकुर के रूप में की गई है। ये दोनों तस्कर हरियाणा के रहने वाले हैं, जो शराब को muzaffarpur लेकर जा रहे थे। बता दें कि इस बात की जानकारी गोपालगंज सदर एसडीपीओ प्रांजल कुमार के द्वारा दी गई है। IIT Patna में इतने छात्रों को मिला प्लेसमेंट। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान पटना के 2023 बैच के कुल 413 छात्रों को 12वीं कैंपस प्लेसमेंट में नौकरी के प्रस्ताव मिले हैं। बता दें कि इस प्लेसमेंट प्रक्रिया में लगभग एक राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय कंपनियों के द्वारा हिस्सा लिया गया। IIT Patna के ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट सेल के प्रोफेसर इंचार्ज अश्विनी अशम के द्वारा छात्रों और परिसर की उपलब्धि पर प्रसन्नता व्यक्त करते हुए कहा गया कि उत्कृष्ट प्लेसमेंट, मजबूत शैक्षणिक माहौल, उद्योग उन्मुख अनुसंधान और नवाचार के प्रति हमारे व्यवहारिक दृष्टिकोण का प्रमाण है। उन्होंने कहा कि हम उद्योग के मांग वाले रुझानों के अनुसार छात्रों का पोषण कर रहे हैं और नेतृत्व और आलोचनात्मक सोच की संस्कृति विकसित कर रहे हैं। प्रदेश में मौसम बना रहेगा शुष्क। बिहार में मौसम का मिजाज लगातार बदल रहा है। बदलते हालात के बीच में इन दिनों तापमान में बढ़ोतरी देखी जा रही है। पिछले हुई बारिश के बाद भले ही लोगों को गर्मी से थोड़ी राहत मिली हो और किसानों के चेहरे पर खुशी देखने को मिली थी, लेकिन अब बढ़ती गर्मी ने एक बार फिर से परेशानी बढ़ा दी है। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार तापमान में दो से चार डिग्री की बढ़ोतरी की बात कही जा रही है। इन दिनों बारिश से साफ इनकार किया गया है। मौसम विभाग के द्वारा जारी किए गए पूर्वानुमान के अनुसार दक्षिण बिहार में मौसम शुष्क रहने की संभावना जताई गई है, जबकि उत्तर बिहार में प्रदेश के एक या दो स्थानों में बारिश की संभावना जताई गई है। चेतावनी के रूप में कहीं भी बारिश की कोई संभावना नहीं है। उनतीस अगस्त से एक सितंबर तक बारिश को लेकर किसी भी तरह की चेतावनी जारी नहीं की गई है। पूरे प्रदेश में एक या दो स्थानों पर बारिश को लेकर अपडेट साझा किया गया है, लेकिन वहां भी बारिश होगी कि नहीं इसको लेकर कोई स्पष्ट जानकारी नहीं है। हालांकि विभाग ने प्रदेश के आधे से ज्यादा जिलों में मौसम गर्म रहने के संकेत दिए हैं। शिक्षा विभाग के कंप्लेन सेंटर में लगा शिकायतों का अंबार। राज्य भर से विद्यालयों के पठन पाठन से संबंधित शिकायतों को किया जा सके, इसके लिए बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा दो टोल फ्री नंबर एक चार चार एक सात और एक आठ शून्य शून्य तीन चार पाँच चार चार एक सात जारी किया गया था। बता दें कि अभी तक यह पूरी क्षमता से शुरू भी नहीं हुआ है और अब तक करीब 250 से 300 तक शिकायतें रोज विभाग के पास पहुंच रही हैं, जिनमें से सबसे ज्यादा शिकायतें मिड डे मील और विभिन्न योजनाओं की राशि छात्र छात्राओं को नहीं मिलने से जुड़ी हैं।
वहीं कुछ शिकायत शिक्षकों के द्वारा भी वेतन को लेकर की गई है। बता दें कि पदाधिकारी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार जो भी शिकायतें विभाग के पास पहुंच रही हैं, उनके तत्काल निदान की प्रक्रिया भी शुरू कर दी जा रही है। मालूम हो कि शिकायतों का निष्पादन हुआ यह तब माना जाएगा जब शिकायतों के निष्पादन की रिपोर्ट को संबंधित पदाधिकारी के द्वारा विभाग को भेज दिया जाता है। एसटीईटी में शामिल होने के लिए बीएड के छात्रों ने लगाई गुहार। बीते दिन बीएड के छात्रों के द्वारा बिहार की राजधानी patna के सड़कों पर सैकड़ों की संख्या में मार्च निकालकर बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक से गुहार लगाते हुए कहा गया कि जिस तरह से बीपीएससी सीटीईटी अपीयरिंग छात्रों को शिक्षक भर्ती परीक्षा में शामिल होने का मौका दिया गया है, ठीक उसी तरह बीएड की परीक्षा देने वाले छात्रों को भी एसटीईटी परीक्षा यानी कि माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा में शामिल होने का मौका दिया जाए। उन्होंने बताया कि कई विश्वविद्यालय ऐसे हैं जिनके द्वारा बीएड का परिणाम जारी नहीं किया गया है। यही वजह है कि इस बार एसटीईटी से वंचित रह जाए। बता दें कि इस मार्च के दौरान अभ्यर्थी गांधी मैदान से इनकम टैक्स गोलंबर तक पहुंचे, जहां उन्हें रोक दिया गया। वहीं छात्र नेता दिलीप कुमार के द्वारा अभ्यर्थियों की मांग को जायज बताते हुए के के पाठक से मांग पूरी करने के लिए आग्रह किया गया है। तेजस्वी यादव को मानहानि केस में अहमदाबाद कोर्ट ने भेजा समन। बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को अहमदाबाद मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट की अदालत के द्वारा मानहानि केस में समन जारी किया गया है। ऐसे में अब तेजस्वी यादव को 22 सितंबर को अहमदाबाद कोर्ट में पेश होना होगा। बता दें कि बीते दिनों तेजस्वी यादव के द्वारा गुजरातियों को ठग कहा गया था। उनके इस बयान के बाद कोर्ट के द्वारा यह निष्कर्ष निकाला गया कि तेजस्वी यादव की तरफ से प्रथम दृष्टया अपराध हुआ है और यही वजह है कि उन्हें अब बाईस सितंबर को अहमदाबाद कोर्ट में उपस्थित होने को कहा गया है। उन्हें बाईस सितंबर को पेशी के लिए बुलाया गया है। बिहार में आपकी एंट्री पर केसी त्यागी ने दी पहली प्रतिक्रिया। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की पार्टी आम आदमी पार्टी के द्वारा यह ऐलान किया गया है कि वह बिहार में अगला विधानसभा चुनाव लड़ेंगे। वहीं अब इस पर जेडीयू नेता केसी त्यागी के द्वारा अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा गया है कि अभी बिहार विधानसभा चुनाव में समय है। इस समय लोकसभा चुनाव को लेकर भारतीय विपक्षी गठबंधन के घटक दलों के बीच आम सहमति है और आप भी इसका हिस्सा है। उल्लेखनीय है कि आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद और राष्ट्रीय संगठन महामंत्री डॉक्टर संदीप पाठक ने दिल्ली स्थित पार्टी मुख्यालय में बिहार के पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ बैठक की थी। इस दौरान डॉक्टर संदीप पाठक ने कहा कि बिहार से बहुत सारे लोग आते थे और पूछते थे कि पार्टी बिहार में कब चुनाव लड़ेगी। उन लोगों के बहुत सारे सवाल होते थे, लेकिन अब मैं उन सवालों के जवाब देने वाला हूं। बिहार में हमारे पास संगठन का स्ट्रक्चर भले ही ना हो, लेकिन हमारे पास वहां काम करने वाले लोगों की बड़ी तादाद है। चारा घोटाला में कोर्ट ने सुनाई सजा। बीते दिन सोमवार को रांची की अदालत के द्वारा चारा घोटाले मामले को लेकर सुनवाई करते हुए एक लोगों पर फैसला सुनाया गया है, जिनमें से बावन दोषियों को तीन साल की सजा सुनाई गई, जबकि 35 को बरी कर दिया गया। बता दें कि इस मामले में करीब 27 साल बाद फैसला आया है। ट्रायल के दौरान इन 27 सालों में बासठ लोगों की मौत भी हो गई। मालूम हो कि इसी मामले को लेकर राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को कोर्ट के द्वारा दोषी करार दिया गया था। आरोपियों में अधिकारी, पशु चिकित्सक, सप्लायर शामिल है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 24 जुलाई को सभी पक्षों की सुनवाई करते हुए सीबीआई के विशेष न्यायाधीश विशाल श्रीवास्तव की अदालत के द्वारा फैसले की तिथि निर्धारित की गई थी और कहा गया था कि फैसले की तिथि के दिन सभी आरोपी सशरीर उपस्थित रहें। जदयू के कद्दावर नेता प्रफुल्ल पटेल ने थामा भाजपा का दामन। बीते दिन बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा जदयू के कद्दावर नेता और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के गृह जिले nalanda से आने वाले प्रफुल्ल पटेल को उनके सैकड़ों समर्थकों के साथ बीजेपी पार्टी की सदस्यता ग्रहण करवाई गई। इस दौरान सम्राट चौधरी के द्वारा सभी को संबोधित करते हुए कहा गया कि इन लोगों ने nalanda की पावन धरती से आकर पार्टी को मजबूत किया है। बीजेपी आगे के दिनों में भी nalanda की पावन धरती का सम्मान बढ़ाएगी। उन्होंने कहा कि उनतीस साल से लालू नीतीश के शासन ने बिहार और nalanda में सब चौपट कर दिया है। राजगीर में एयरपोर्ट बनना था, लेकिन नौ साल से जमीन नहीं मिल पाया। अब नीतीश मुक्त बिहार बनाना है। भाजपा को नीतीश कुमार को पांच बार मुख्यमंत्री बनाया। अगर हम चाहते तो बीजेपी का भी मुख्यमंत्री बना सकते थे। नीतीश मॉडल हवा में है। अब अगर जाति गणना हुई है तो हम नीतीश कुमार से चाहते हैं कि जल्द से जल्द रिपोर्ट जारी करें। भारतीय टीम से मुकाबले से पहले घबराए पूर्व पाकिस्तानी खिलाड़ी। एशिया कप 2023 की शुरुआत 30 अगस्त से भारत और नेपाल के बीच खेले जाने वाले मैच से होने वाली है। वहीं इसका महामुकाबला 2 सितंबर को भारत और पाकिस्तान के बीच होने वाले मैच से होगा। ऐसे में इस मैच से पहले पाकिस्तान के पूर्व विकेटकीपर बल्लेबाज कामरान अकमल के द्वारा एक यूट्यूब चैनल पर बात करते हुए अपनी टीम के बल्लेबाजों पर निशाना साधा गया है। उन्होंने कहा कि आधुनिक क्रिकेट में सभी बल्लेबाजों को सकारात्मक सोच के साथ खेलना चाहिए। अगर पाकिस्तानी टीम अफगानिस्तान जैसी टीम के खिलाफ 300 रन नहीं बना पाई तो क्या एशिया कप में भारत के खिलाफ टीम ऐसा कर पाएगी? पाकिस्तान ने इस सीरीज के दो मैचों में पहले बल्लेबाजी की, लेकिन इन मुकाबलों में कभी भी 300 रन नहीं बना पाई। पाकिस्तान को दो मैचों में पहले बल्लेबाजी करने का मौका मिला था, लेकिन टीम उसका फायदा नहीं उठा सका। इन दोनों मैचों में मैन इन ग्रीन के पास अभ्यास का अच्छा मौका था, लेकिन टीम ऐसा करने में नाकाम रही। उन्होंने कहा कि बल्लेबाजों को और अधिक जिम्मेदारी लेनी चाहिए थी। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। सूरत की लड़ाई में अंग्रेजों ने 1612 में पुर्तगालियों को हराया। मानव संसाधन विकास मंत्रालय के अंतर्गत भारत में शिक्षा को समर्पित शिक्षा विभाग को उन्नीस सौ सैंतालीस में पुनर्स्थापित किया गया। भारत की केंद्र सरकार ने उन्नीस सौ सैंतालीस में अपनी अगुवाई में शैक्षिक नीतियों एवं कार्यक्रम बनाने और उनके क्रियान्वयन पर नजर रखने के कार्य को जारी रखा है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की अध्यक्षता में उन्नीस सौ सैंतालीस को भारतीय संविधान सभा द्वारा संविधान का मसौदा तैयार करने के लिए एक प्रारूप समिति का गठन किया गया। चौधरी चरण सिंह की अध्यक्षता में उन्नीस को लोक दल पार्टी स्थापना हुआ। पूर्व भारतीय क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर उन्नीस में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित हुए। तृणमूल कांग्रेस के कार्यकर्ताओं के बवाल से क्षुब्ध होकर टाटा मोटर्स ने 2008 को सिंगूर में नैनो परियोजना स्थल से अपने कर्मचारी हटाए। झारखंड के नवनियुक्त मुख्यमंत्री शिबू सोरेन ने 2008 को विधानसभा में अपना बहुमत साबित किया। भारत के एक प्रमुख चिकित्सक और देश सेवक जीवराज मेहता का जन्म 29 अगस्त अठारह को हुआ था। भारत के ख्याति प्राप्त हॉकी खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद का जन्म 29 अगस्त 1905 को हुआ था। भारत के शीर्ष वैज्ञानिकों में से एक के राधाकृष्णन का जन्म आज ही के दिन उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। भारत की आजादी के लिए संघर्ष करने वाले स्वतंत्रता सेनानियों में से एक माधव श्रीहरि अने का जन्म आज के दिन 1980 को हुआ था। भारतीय ईसाई महिला संत सिस्टर यूफ्रासिया का निधन 29 अगस्त उन्नीस सौ बावन को हुआ था। फिल्म गांधी के लिए ऑस्कर जीतने वाले निर्देशक रिचर्ड एटनबरा का निधन 29 अगस्त 2014 को हुआ था। आज के दिन को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। वेलकम, आज हम बात करेंगे सोशल मीडिया और फोन कॉल के निगरानी के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे सोशल मीडिया और फोन कॉल की निगरानी के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि व्हाट्सएप पर वायरल हो रहे एक मैसेज में दावा किया जा रहा कि भारत सरकार द्वारा नए संचार नियम के तहत सोशल मीडिया और फोन कॉल की निगरानी की जाएगी। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह दावा फर्जी है। भारत सरकार ने ऐसा कोई नियम लागू नहीं किया है। ऐसा किसी भी फर्जी अस्पष्ट सूचना को शेयर न करें। व्हाट्सएप स्टेटस का रिप्लाई अब आप इस तरह भी कर पाएंगे। भारत में 550 मिलियन से ज्यादा लोग व्हाट्सएप का इस्तेमाल करते हैं। ऐसे में स्पीच कंपनी एक नए फीचर की टेस्टिंग कर रही है जो कुछ बीटा टेस्टर्स के पास उपलब्ध है। दरअसल जल्द आप व्हाट्सएप स्टेटस का रिप्लाई अवतार के जरिए भी कर पाएंगे। फिलहाल हम सभी व्हाट्सएप पर इमोजी और मैसेज के जरिए अमूमन स्टेटस का रिप्लाई करते हैं। जल्द इसमें एक और ऑप्शन अवतार का जुड़ने वाला है। इस अपडेट की जानकारी व्हाट्सएप के डेवलपमेंट पर नजर बनाए रखने वाली वेबसाइट डब्ल्यू ए बीटा इन्फो ने शेयर की है। वेबसाइट की माने तो कंपनी इमोजी की तरह ही आठ अवतार का ऑप्शन लोगों को रिप्लाई करने के लिए देगी। इमोजी की तुलना में अवतार लोगों को उनकी फीलिंग को बेहतर तरह से एक्सप्रेस करने में मदद करेंगे। साथ ही ये ऐप एक्सपीरियंस को भी बढ़ाएंगे। फिलहाल ये फीचर केवल बीटा टेस्टर्स के पास उपलब्ध है। अगर आप भी व्हाट्सएप के तमाम नए फीचर्स को पहले पाना चाहते हैं तो बीटा प्रोग्राम के लिए एनरोल कर सकते हैं। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपा करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में चेस वर्ल्ड कप 2023 किसने जीता है? Option A Viswanathan Anand FIDE, option B Magnus Carlsen, option D Praggnanandhaa, option D इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी मैग्नस कार्लसन। अगला सवाल, हाल ही में कहां के पर्यावरण और वन विभाग ने प्लास्टिक की पानी की बोतलों पर प्रतिबंध लगाने के लिए अधिसूचना जारी की है? Option A Uttar Pradesh, option B Delhi, option C Mumbai, option D Assam. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी असम। अगला सवाल, हाल ही में भारत का पहला स्वदेशी ई tractor C S I R P R I M A E T ग्यारह कहां में लॉन्च किया गया है? Option A Paschim Bengal, option B Punjab, option C Haryana, option D Bihar. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए पश्चिम बंगाल। अगला सवाल, बिहार के किस क्षेत्र के संबंध में बसाती नूर उन्स एक मूल्यवान स्रोत है? Option A Tirhut, option B केंद्रीय बिहार, ऑप्शन सी दक्षिण बिहार, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए तिरहुत। अगला सवाल, बिहार आने वाले महत्वपूर्ण चीनी यात्री इनमें से कौन है? Option A Fahien, option B Yuan Chwang, option C Itsing, option D इनमें से सभी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी इनमें से सभी। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारी कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जवाब दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है उमेश ऋषिदेव, रामनवी मांझी, बाबूलाल मरांडी, आकाश, मंटू कुमार, पंकज कुमार दास, रविशंकर, मोहम्मद सकीर हुसैन, चंदन कुमार पासवान, एच के शर्मा, भरत कुमार, नन्नू गोलू कुमार, सचीत कुमार, बलबीर कुमार, राजकिशोर महतो। उसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में शिक्षा से जुड़ी कौन सी परेशानियां नजर आती हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।